Hello friends, you are most welcome in our YouTube channel Rahul Walia learning hub. और आज फिर एक बार से हम आपके लिए लेके आए हैं B Ed first year contemporary India and education, प्राचीन भारत और शिक्षा। ये फर्स्ट पेपर है और इसकी सेकंड यूनिट हम लेके चल रहे हैं। और सेकंड यूनिट में इससे पहले भी मैंने एक वीडियो बनाई है, तो उसमें हमने कलकत्ता यूनिवर्सिटी कमीशन और शिक्षा के लिए भारतीय जो आंदोलन हुआ था, तो उसको वहाँ पे हमने वीडियो को ख़त्म किया था, पिछले वाले वीडियो को। और आज हम इस वीडियो को शुरू करने जा रहे हैं हार्टोग कमेटी से। हार्टोग समिति, हार्टोग कमेटी बोलते हैं इसको, इसके बारे में पढ़ते हैं। आ, मैं आपको बता देना चाहता हूँ, जो यूनिट सेकंड की जो वीडियो हम पढ़ रहे हैं, ये स्वतंत्रता से पूर्व शिक्षा का नीतिगत ढांचा, ये यूनिट सेकंड है हमारी, और उसमें हम आज स्टार्ट कर रहे हैं हार्टोग समिति से। तो हार्टोग समिति क्या है? 8 नवंबर 1927 को भारतीय साइमन आयोग ने एक सहायक समिति का गठन किया था। सर फिलिप हार्टोग को इस समिति का अध्यक्ष बनाया गया था। वह पहले से ही कलकत्ता विश्वविद्यालय के सदस्य के रूप में काम कर चुके थे और ढाका विश्वविद्यालय के कुलपति के रूप में भी काम कर चुके थे। तो समिति ने 11 सितंबर उन्नीस सौ उनतीस को साइमन कमीशन को अपनी रिपोर्ट सौंपी थी, ठीक है ना। अब उस रिपोर्ट में क्या-क्या सुझाव दिए थे उनको हम एक बार पढ़ेंगे। इससे पहले इसको इंग्लिश में एक बार देख लेते हैं। On November 8, 1927, Indian Simon Commission formed an auxiliary committee. Sir Philip Hartog was made the chairman of this committee. He had already worked as member of the Calcutta University Commission, sorry, Calcutta University, and also served as Vice Chancellor of Dhaka University. The committee submitted its report to Simon Commission on September 11, 1929. अब उन्होंने जो रिपोर्ट पेश की थी हार्टोग, सर फिलिप ने, हार्टोग कमेटी ने, तो वो उसमें क्या सुझाव दिए थे इंडियन एजुकेशन सिस्टम को इम्प्रूव करने के लिए, क्या सुझाव दिए थे उनको एक बार देख लेते हैं। हार्टोग समिति के सुझाव, प्राथमिक शिक्षा के संबंध में क्या सुझाव दिए थे उनको पढ़ते हैं। प्राथमिक शिक्षा की जिम्मेदारी पूरी तरह से स्थानीय निकायों पर नहीं छोड़नी चाहिए, ये पहला सुझाव दिया था। दूसरा सुझाव, प्राथमिक विद्यालय निरीक्षकों की संख्या बढ़ाई जाए। विद्यालय निरीक्षकों की संख्या, निरीक्षक कौन होते हैं? जो, अ, ब्लॉक पे बैठते हैं, डिप्यूटी एजुकेशन ऑफिसर होते हैं और डिस्ट्रिक्ट लेवल पे बैठते हैं। तो वो कहते हैं कि प्राथमिक शिक्षा की निगरानी करने के लिए, टीचर्स की निगरानी करने के लिए, स्कूलों की निगरानी के लिए निरीक्षकों को बढ़ाया जाना चाहिए। तो प्राथमिक शिक्षा की न्यूनतम अवधि 4 वर्ष की जानी चाहिए और प्राथमिक विद्यालयों में योग्य एवं प्रशिक्षित शिक्षकों की नियुक्ति की जाए तथा उनके वेतन में वृद्धि की जाए। वेतन में वृद्धि क्यों की जाए? क्योंकि जब वेतन बढ़ेगा तो वो मन लगा के पढ़ाएंगे।
इंग्लिश में पढ़ लेते हैं। Suggestions of the Hartog committee, suggestions regarding primary education. The responsibility of primary education should not be
Number of primary school inspectors should be increased.
चलिए आगे शुरू करते हैं। हाँ जी, the minimum duration of primary education should be made of 4 years and qualified and trained teachers should be appointed in primary school and their salaries should be increased. अगली स्लाइड पे चलते हैं। माध्यमिक शिक्षा के संबंध में क्या सुझाव दिए थे? वो थे प्राइमरी शिक्षा के लिए क्या सुझाव दिए थे। अब हम पढ़ेंगे माध्यमिक शिक्षा के लिए क्या सुझाव दिए थे। तो यह पाया गया कि माध्यमिक शिक्षा परीक्षा उन्मुख थी। माध्यमिक स्तर पर अनुत्तीर्ण छात्रों की संख्या बहुत अधिक थी उस टाइम पे। मतलब क्या है कि जो बच्चे थे वो फेल बहुत ज़्यादा होते थे और माध्यमिक शिक्षा पे वो क्या थी, वो एग्जामिनेशन बेस्ड थी एजुकेशन। तो इन दोनों कमियों के कारण इस प्रकार थे। क्यों थे वे कारण? मध्य विद्यालयों का निम्न शैक्षिक स्तर, योग्य प्रशिक्षित शिक्षकों की कमी और माध्यमिक शिक्षा का विस्तार। तो उपयुक्त कमियों को दूर करने के लिए हार्टोग समिति ने निम्नलिखित सुझाव दिए थे। क्या सुझाव दिए थे? मध्य विद्यालयों के पाठ्यक्रम में सुधार किया जाना चाहिए। मध्य विद्यालय का मतलब होता है मिडिल स्कूल, ओके, जो टेंथ तक होते हैं। व्यावसायिक और तकनीकी विषयों को पाठ्यक्रमों में शामिल किया जाना चाहिए। प्रशिक्षित शिक्षकों की नियुक्ति की जानी चाहिए और शिक्षकों के वेतन में वृद्धि की जानी चाहिए। छात्रों के पास अपनी रुचि के अनुसार विषय चुनने का विकल्प भी होना चाहिए। एक बार इंग्लिश में देखेंगे। Suggestions regarding secondary education. It was observed that secondary education was examination oriented. Number of failure students in the secondary level was very much. Reason for these two shortcomings were as follows. Low educational standard of the middle school, lack of well qualified trained teachers, expansion of the secondary education. Hartog Committee gave the following suggestions to overcome the above mentioned shortcom-, mentioned shortcomings. The curriculum for the middle schools should be reformed. Vocational technical subjects should be included in the curriculum. Trained teachers should be appointed and salaries of the teachers should be raised. Students should have options to select subject according to their interest. तो ये थे माध्यमिक शिक्षा के संबंध में सुझाव। अब आगे की स्लाइड में उच्च शिक्षा के संबंध में सुझाव हम पढ़ेंगे। यहाँ पे उच्च शिक्षा, सजेशंस फॉर हायर एजुकेशन। उच्च शिक्षा के संबंध में क्या, क्या सुझाव दिए? प्रत्येक विश्वविद्यालय में पुस्तकालयों, प्रयोगशाला एवं शोध कार्यों की समुचित व्यवस्था की जाए। कुछ विश्वविद्यालयों में ऑनर्स कोर्स शुरू किया जाए। ऑनर्स कोर्स का मतलब होता है एक ही सब्जेक्ट के लिए परफेक्शन, एक ही सब्जेक्ट के लिए परफेक्शन हो जाना।
विद्यालयों में औद्योगिक और तकनीकी शिक्षा का आयोजन किया जाना चाहिए। विश्वविद्यालयों में योग्य शिक्षकों की ही नियुक्ति की जाए। छात्रों को नौकरी दिलाने में मदद के लिए विश्वविद्यालयों में रोजगार ब्यूरो खोला जाना चाहिए। Suggestions regarding higher education. Proper arrangement of libraries, laboratories and research work should be made in every university. Honours courses should be started in some universities. Industrial and technical education should be organised in the university. इस यहाँ पे थोड़ा इनकरेक्ट हो रहा है। Well qualified teachers should only be appointed in the university. Employment bureau should be opened in the university to help students in getting jobs. अब उसके बाद आती है बुनियादी शिक्षा। बुनियादी शिक्षा के बारे में आप पढ़ेंगे। इसे डॉक्टर जाकिर हुसैन ने कांग्रेस के हरिपुर अधिवेशन में प्रस्तुत किया था। बुनियादी शिक्षा के सिद्धांत पढ़ते हैं। मुफ्त और अनिवार्य शिक्षा होनी चाहिए। शिक्षा को स्वावलंबी बनाने के सिद्धांत। बेसिक एजुकेशन यहाँ पे आप पढ़ सकते हैं, यही सेम सब कुछ सेम दिया हुआ है, यहाँ पे देख सकते हैं आप लोग। आगे चलते हैं आगे की स्लाइड में। बुनियादी शिक्षा में और क्या सिद्धांत थे बुनियादी शिक्षा के? सत्य, अहिंसा और सर्वोदय का सिद्धांत, शिक्षा को जीवन से जोड़ने का सिद्धांत, ज्ञान का विकास करना, शिल्प केंद्रित शिक्षा, मातृभाषा के माध्यम से शिक्षा। मतलब इन्होंने कहा कि भैया शिक्षा के माध्यम से लोगों को सत्य अहिंसा के बारे में नॉलेज देनी है, शिक्षा को जिंदगी से जोड़ना है, रोजगार से जोड़ना है, जीवन का हिस्सा बनाना है। शिल्प केंद्रित शिक्षा होनी चाहिए, लोगों से कुछ कामकाज भी आना चाहिए, जिलसाजी और बहुत सारे ऐसे काम जो शिक्षा के माध्यम से बच्चों को ट्रेन किया जाए। और जो एजुकेशन हो वो मातृभाषा के माध्यम से होनी चाहिए। उनकी जो रीजनल लैंग्वेज है, क्षेत्रीय भाषा है, जिस भाषा में वो बात करते हैं उसी भाषा में उनको पढ़ाया जाना चाहिए। बुनियादी शिक्षा के उद्देश्य क्या हैं? बुनियादी शिक्षा के उद्देश्य मानसिक और शारीरिक विकास, सांस्कृतिक विकास, चरित्र और नैतिक विकास, व्यावसायिक विकास, नागरिकता में प्रशिक्षण, आध्यात्मिक विकास। ओके, अब यहाँ पे व्यावसायिक विकास को ऊपर तो आप सब समझ गए होंगे। व्यावसायिक विकास क्या होता है कि बच्चा जो है ऐसी एजुकेशन ले जिससे वो अपने कल को काम पे भी खड़ा हो जाए, वहाँ से कुछ पैसे, उसकी जो रोजी रोटी का काम भी चल जाए, तो ऐसी शिक्षा उसको हमें देनी है। एक बार इंग्लिश में देख लेते हैं। Principle of truth, non violence and Sarvodaya, principle of linking education with life, developing knowledge, craft centred education, education through mother tongue. Aims of basic education में आएंगे mental and physical development, cultural development, character and moral development, vocational development, training in citizenship, spiritual development. Okay, next आते हैं बेसिक शिक्षा का पाठ्यक्रम। हस्तशिल्प और व्यापार, कताई, बुनाई, बागवानी, कृषि, बढ़ईगिरी, मछली पालन आदि, ये बेसिक शिक्षा का पाठ्यक्रम था।
आगे चलेंगे नेक्स्ट स्लाइड में। और क्या था बेसिक शिक्षा का पाठ्यक्रम? मातृभाषा, सामान्य गणित, बीजगणित और ज्यामिति, सामाजिक विषय, सामान्य ज्ञान, संगीत, ललित कला, शारीरिक शिक्षा और नैतिक शिक्षा। बेसिक शिक्षकों का प्रशिक्षण, बेसिक शिक्षकों जो बेसिक टीचर्स थे उनका ट्रेनिंग कैसे हो उसके बारे में बताते हैं। शिक्षकों को उनकी शिक्षा और अनुभव के आधार पर तीन या एक वर्ष का शिक्षक प्रशिक्षण दिया जाता था। बेसिक शिक्षा में धार्मिक और नैतिक शिक्षा, बेसिक शिक्षा के माध्यम से ही बच्चों को धार्मिक शिक्षा भी दी जाती थी, उनके धर्म से संबंधित, और नैतिक शिक्षा भी दी जाती थी। नैतिक शिक्षा होती है हमारे जीवन में, जीवन से संबंधित शिक्षा होती है, सामाजिक शिक्षा होती है, हमारा व्यवहार कैसा होना चाहिए, हमारे सामाजिक कर्तव्य क्या होते हैं, हमारे जो माता पिता होते हैं, गुरुजन होते हैं, उनके प्रति हमारे क्या कर्तव्य होते हैं, हमारी बोलचाल, ये सब नैतिक शिक्षा में आते हैं। तो इस प्रकार की शिक्षा भी बेसिक शिक्षा में दी जाती थी। बुनियादी शिक्षा के गुण क्या थे, इसके गुण पढ़ लेते हैं। जो बुनियादी शिक्षा अप्लाई हुई थी तो उसमें क्या गुण थे, उसके मेरिट्स पढ़ते हैं एक बार। उसमें बच्चों के सर्वांगीण विकास पर जोर दिया जाता था। वास्तविक जीवन की तैयारी भारतीयों के लिए बुनियादी पाठ्यक्रम था, मतलब वो इंडियन जो पीपल थे, इंडियन पीपल बेस्ड एजुकेशन थी, उनसे संबंधित थी। वर्ग भेद का अंत, मतलब ये नहीं कि भाई आ, किसी भी कैटेगरी को देख करके उसको एजुकेशन दी जाती है, शूद्र को एजुकेशन नहीं दी जाती। जैसे वैदिक काल में आपने देखा होगा कि शूद्रों को एजुकेशन नहीं दी जाती थी, तो उसका अंत हो गया था यहाँ पे, सभी के लिए कॉमन एजुकेशन थी। गतिविधि उन्मुख शिक्षण पद्धति थी। गतिविधि उन्मुख का मतलब होता है एक्टिविटी बेस्ड थी, कर करके दिखाया जाता था बच्चों को, एक्टिविटी बेस्ड थी, उनको करके सिखाया जाता था, प्रैक्टिकल करके दिखाते थे, तब उनको समझ में आ जाता था। शिक्षा का माध्यम मातृभाषा हो, ये अच्छी बात थी इसके अंदर कि जो शिक्षा है, क्योंकि हमारी समझ में तभी आती है जब हम उसको डिटेल में हमें पता चल जाएगा कि भैया ये आ, हम सभी समझ पाएंगे जब वो हमारी मदर टंग में होगी, क्योंकि दूसरी लैंग्वेज हमें समझ में नहीं आती है। तो बेसिक शिक्षा जो है हमारी मातृभाषा में ही होनी चाहिए, तो ये इसमें अच्छी बात है। स्कूल और समाज के बीच घनिष्ठ संबंध थे, तो लोग और स्कूलों के बीच घनिष्ठ संबंध थे, स्कूल्स का, टीचर्स का और गुरुजनों का लोग सम्मान करते थे, एक अच्छा उनका रुतबा था समाज के अंदर, तो एक अच्छी दोनों में संबंध थे आपस में। इसी को आप इंग्लिश में भी देख सकते हैं, यहाँ पे सब मैंने दिया है, training of basic teachers, religious and moral education in basic education, merits of education. तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, ये सब इंग्लिश में भी मैंने साथ साथ दिया हुआ है। नेक्स्ट आगे चलते हैं। आप जैसे बेसिक शिक्षा के आप पहले भी पढ़ते आए हैं वैदिक काल से, तो हर चीज़ के गुण भी होते हैं, उसके कुछ अवगुण भी होते हैं। तो अब इसके बेसिक शिक्षा के हम क्या पढ़ेंगे, डिमेरिट्स ऑफ बेसिक एजुकेशन, इसके अवगुण भी पढ़ेंगे यहाँ पे, demerits of basic education. Demerits क्या थे, ग्रामीण शिक्षा पर ही जोर था, रीजनल लैंग्वेज में बात होनी चाहिए, रीजनल लैंग्वेज में ही पढ़ा जाना चाहिए, तो ग्रामीण शिक्षा पर जोर था। उच्च शिक्षा पर ध्यान नहीं था, हायर एजुकेशन पे कोई ध्यान नहीं था। शिल्प पर बहुत अधिक जोर था। तो बंदा अपने काम पे खड़ा हो जाए, वो चाहे उसको बनाना सिखाना है, उसको टेलरिंग सिखानी है, उसको कुकिंग सिखानी है, तो there are so many things मतलब जिसमें इसको ट्रेन किया जाता था। तो यहाँ पे क्या था, शिल्प पर बहुत अधिक जोर दिया जाता था। कच्चे माल की बर्बादी, रॉ मटेरियल की बर्बादी होती थी, क्योंकि उनको कर करके सिखाया जाता था, कच्चे माल की बर्बादी होती थी। समय और ऊर्जा की बर्बादी होती थी, समय बहुत लगता था कर करके दिखाने में लोगों को। धार्मिक शिक्षा का अभाव था इसमें, बच्चों को उनसे धर्म से संबंधित शिक्षा नहीं दी जाती थी, उसका यहाँ पे अभाव महसूस किया गया। और अध्यापन के अप्राकृतिक तरीके, बच्चों को पढ़ाने के जो तरीके थे वो नेचुरल नहीं थे, क्या थे वो, अननेचुरल मेथड्स थे टीचिंग के, उनके इनके द्वारा बच्चों को पढ़ाया जाता था। Emphasis on rural education only, no attention on higher education, too much emphasis on crafts, wastage of raw materials, wastage of time and energy, absence of religious education, unnatural methods of teachings. अब शिक्षा की वर्धा योजना पढ़ते हैं। शिक्षा की वर्धा योजना 1937। गांधी जी ने भारत में सर्वोदय के लक्ष्यों को प्राप्त करने के लिए बुनियादी शिक्षा को अपना, अपनी योजना प्रस्तुत की। अब शिक्षा की ये नया टॉपिक शुरू हो गया है यहाँ पे, शिक्षा की वर्धा योजना हम पढ़ रहे हैं, ये 1937 में स्टार्ट हुई थी और गांधी जी ने इसको दिया था। तो इसके बेसिक पॉइंट पढ़ते हैं। इसमें क्या था कि नई तालीम दी जाए, सामाजिक क्रांति आए, शिक्षा को लेकर के सभी को पढ़ाने के लिए प्रेरित किया जाना है। अहिंसक शिक्षा, बच्चों को ऐसी शिक्षा देनी है कि उनको जीव हत्या करने से रोकना है, कोई किसी को मारे नहीं, वो अहिंसक शिक्षा दी जानी है। ओके, नेक्स्ट चलते हैं आगे। वर्धा योजना की मुख्य विशेषताएं क्या थी, यहाँ पे हम पढ़ेंगे। वर्धा योजना की मुख्य विशेषताएं, main features of Wardha scheme, इसको पढ़ लेते हैं। लड़के लड़कियों को एक साथ पढ़ाना चाहिए, ये स्कीम थी। लिखने से पहले बच्चों को ज्यामितीय आकृतियों को बनाने के लिए प्रशिक्षित किया जाना चाहिए। बच्चा ए बी सी डी ए आ नहीं लिख पा रहा है, 1 2 3 नहीं लिख पा रहा है, लेकिन उससे पहले उसको ज्यामितीय आकृतियाँ कौन सी होती हैं, जैसे कि वर्ग बना दिया हमने, स्क्वायर बना दिया, रेक्टेंगल बना दिया, ट्रायंगल बना दिया, सर्कल बना दिया, ठीक है ना। तो ये सब ज्यामितीय आकृति बन-, बनाने के लिए बच्चों को प्रेरित किया जाए ताकि वो पहले पेन को, कलम को पकड़ना सीख जाए, उसके बाद वो सब कुछ सीख जाएगा। तो लिखने में सक्षम होने से पहले बच्चे को पढ़ना लिखना सीखना चाहिए। यानी कि बच्चे को शुरू से ही हमने, अ, लिखने की हैबिट डाल रहे हैं, उसको पहले पढ़ना आना चाहिए। ए फॉर एप्पल, अ से अनार, छोटी ई से इमली, इस तरह की चीज़ें बच्चों को पढ़ाई जाती हैं। आज, आज भी आप उसका असर देख रहे हैं हमारी सोसाइटी में है। तो बच्चों को कुछ भी सीखने के लिए बाध्य नहीं करना चाहिए, उस पर उसको पुश नहीं करना है, उस, ठीक है ना, उसको पुश नहीं करना है, अब आराम प्यार से सिखाना है। हर भारतीय को हिंदी और उर्दू सीखनी चाहिए। यहाँ पे इस चीज़ पे फोकस किया गया था कि हर भारतीय को हिंदी और उर्दू जरूर आनी चाहिए।
तो बच्चे को आठ वर्ष की आयु के बाद, आठ वर्ष की आयु के बाद इतिहास, भूगोल, वनस्पति विज्ञान, खगोल विज्ञान, अंकगणित, ज्यामितीय और बीजगणित का सामान्य ज्ञान प्राप्त करना चाहिए। सोलह साल के लड़के या लड़की को सिलाई और खाना बनाना आना चाहिए। आपने देखा होगा सिलाई भी एक सब्जेक्ट बना दिया गया, पेंटिंग सब्जेक्ट बना दिया गया, स्टिचिंग और कढ़ाई बुनाई, ये सब सब्जेक्ट के रूप में हमारे पास आए हैं। कुकिंग, विद्यार्थी को ऐसे व्यवसाय में लगाना चाहिए जिससे उसकी उपज से विद्यालयों का खर्चा निकल सके। विद्यालयों से ऐसे काम, विद्यार्थियों से ऐसे काम कराने चाहिए जिससे उसका खर्चा भी निकल सके, पढ़ाई का, उसकी बुक्स का, बुक्स खरीदने का, फीस का। ओके, विशाल और महँगी इमारतों की जरूरत नहीं है शिक्षा में। यहाँ पे गांधी जी ने कहा वर्धा स्कीम के थ्रू कि हमें बड़े-बड़े बिल्डिंग बनाने की जरूरत नहीं है, हमें सिर्फ एजुकेशन की क्वालिटी को इम्प्रूव करने की नीड है। तो अंग्रेजी में अंतर्राष्ट्रीय समागम और वाणिज्य का स्थान होना चाहिए। मतलब अंग्रेजी की जो एजुकेशन है, अंग्रेजी की नॉलेज दी जाए बच्चों को, वो क्योंकि एक इंटरनेशनल लैंग्वेज है इंग्लिश, लेकिन इंग्लिश को सभी को कंपलसरी नहीं किया जाना चाहिए। ओके, तो ये सब थे वर्धा योजना की मुख्य विशेषताएं, आप यहाँ पे पढ़ सकते हैं। Main features of Wardha scheme, boys and girls should be taught together, the child should be trained to draw geometrical figures before he learns to write, the child should learn to read before he is able to write, children should not be compelled to learn anything, every Indian should learn Hindi and Urdu, the child should acquire a general knowledge of world history, geography, botany, astronomy, arithmetic, geometry and algebra after the age of 80 years. A boy of a or a girl of 16 years should know sewing and cooking. The students should be engaged in such vocations that its procedure may meet the expense of the school. Huge and costly buildings are not necessary. English should have a place of international intercourse and commerce. तो ये थी वर्धा योजना की मुख्य विशेषताएं, main features of Wardha scheme. Next slide पे चलते हैं। सार्जेंट, अब सार्जेंट योजना के बारे में आते हैं। ये नई एक योजना आई थी सार्जेंट। कुछ सार्जेंट योजना के सुझाव और सिफारिशें पढ़ेंगे। सार्जेंट योजना के बारे में प्रशासन के संबंध में सुझाव क्या दिए थे? प्रशासन का मतलब होता है एडमिनिस्ट्रेशन, उसके बारे में क्या सुझाव दिए थे सार्जेंट ने? तो प्रशासन उच्च और तकनीकी शिक्षा केंद्र सरकार की जिम्मेदारी होनी चाहिए। मतलब प्रशासन जो है और तकनीकी शिक्षा ये केंद्र सरकार के कंट्रोल में होनी चाहिए, सेंट्रल गवर्नमेंट निगरानी रखे इस पर। केंद्र में एक शक्तिशाली शिक्षा विभाग की स्थापना की जानी चाहिए। एक एजुकेशन का डिपार्टमेंट बने, डिपार्टमेंट ऑफ एजुकेशन। आपने देखा होगा आज हमारे पास आज भी है मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन। तो केंद्र और राज्य सरकार के शैक्षिक कार्यक्रम में समन्वय होना चाहिए, दोनों में आपस में तालमेल होना चाहिए। यानी कि स्टेट गवर्नमेंट केंद्र सरकार की पॉलिसी को आ, मतलब उसको मानने से एक्सेप्ट नहीं कर रहा है, तो मना कर रहा है, तो आपस में दोनों में तालमेल होना चाहिए। पूर्व प्राथमिक शिक्षा के संबंध में क्या सुझाव दिए थे सार्जेंट ने, ये पढ़ लेते हैं। भारत में तीन से छः साल के लिए नर्सरी स्कूल खोले जाने चाहिए। इस आयु वर्ग के लिए शिक्षा मुफ्त होनी चाहिए। इन विद्यालयों में केवल महिला शिक्षकों की नियुक्ति की जाए। कौन से स्कूलों में? पूर्व प्राथमिक नर्सरी स्कूल्स के बारे में कह सकते हैं, नर्सरी, केजी, यूकेजी। बच्चों की उपस्थिति अनिवार्य नहीं होनी चाहिए, मतलब बच्चों को वो अपनी मर्जी से आ भी सकते हैं क्योंकि बच्चा छोटा होता है तीन साल की एज में, तीन साल चार साल का बच्चा, उसके लिए ये नहीं कि उसको आना कंपलसरी है। सपोज कीजिए मदर फादर कहीं जा रहे हैं घूमने के लिए तो बच्चा भी जा सकता है, ओके। और छुट्टी के उसके लिए छुट्टी रखने पे उसको कोई पनिशमेंट नहीं दिया जाता था, कोई अटेंडेंस का रिकॉर्ड, मतलब ये नहीं कि इसको अटेंडेंस कम होगी तो उसको एग्जाम से रिजेक्ट कर दिया जाएगा। तो वहाँ पे बच्चों की उपस्थिति अनिवार्य नहीं होनी चाहिए। आप यहाँ पे पढ़ सकते हैं इंग्लिश में same suggestions and recommendation of Sargent plan, suggestions regarding administration और suggestions regarding pre education, pre primary education, ये सब मैंने यहाँ पे दिया हुआ है। नेक्स्ट चलते हैं आगे। प्राथमिक शिक्षा के संबंध में सुझाव। प्राथमिक शिक्षा के संबंध में सुझाव पढ़ेंगे, वो हमने पढ़े थे भी प्री प्राइमरी के बारे में, अब प्राइमरी के एजुकेशन के बारे में पढ़ेंगे। छः से चौदह वर्ष की आयु के प्रत्येक बच्चे के लिए निःशुल्क और अनिवार्य आठ वर्ष की प्राथमिक शिक्षा होनी चाहिए। छः से चौदह साल तक आठ साल के लिए बच्चे को निःशुल्क होनी चाहिए गवर्नमेंट की तरफ से, इसके लिए कोई फीस नहीं लेनी चाहिए बच्चों से, ऐसा सुझाव दिया सार्जेंट ने। और क्या सुझाव दिया? प्राथमिक शिक्षा को दो श्रेणियों में विभाजित किया जाना चाहिए। पहली है छः से ग्यारह वर्ष आयु वर्ग, जिसमें एक से पाँच क्लास तक पढ़ाई जाए, जूनियर बेसिक, और ग्यारह से चौदह वर्ष आयु वर्ग कक्षा छः से आठ तक के लिए, इसको बोलेंगे वरिष्ठ बेसिक। जो एक से पाँच तक की क्लास है उसको बोलेंगे जूनियर बेसिक और उसको बोलेंगे वरिष्ठ बेसिक। जूनियर बेसिक के लिए अंग्रेजी अनिवार्य नहीं होनी चाहिए, यानी एक से पाँच क्लास तक अनिवार्य अंग्रेजी नहीं होनी चाहिए, ये सुझाव दिया सार्जेंट ने। जूनियर बेसिक शिक्षा को कोएड होनी चाहिए। कोएड मतलब जिसमें गर्ल्स और बॉयज़ इकट्ठे बैठ सकें, लड़के लड़कियाँ इकट्ठे बैठ सकें, इकट्ठे पढ़ाई कर सकें। जहाँ तक संभव हो महिला शिक्षकों की नियुक्ति ही की जाए। टीचर्स ज़्यादातर लेडी टीचर्स ही उसमें रखें। जूनियर बेसिक स्कूलों में शिक्षकों को पढ़ाया जाना वाला अनुपात एक तीस होना चाहिए। इसका मतलब है कि तीस बच्चों पे एक टीचर होना चाहिए। तीस बच्चे हों तो एक टीचर हो, साठ बच्चे हों तो दो टीचर हो, नब्बे बच्चे हों तो तीन टीचर हो। वरिष्ठ बुनियादी स्तर पर स्थानीय शिल्प या कौशल का ज्ञान प्रदान किया जाना चाहिए। सीनियर बेसिक स्कूलों में शिक्षक पढ़ाए जाने का अनुपात एक अनुपात पच्चीस होना चाहिए।
ओके, जूनियर बेसिक में तो 130 होना चाहिए और यहाँ पे 125, यानी यहाँ पे सीनियर बेसिक में क्या होना चाहिए, 25 बच्चों पे एक टीचर होना चाहिए। सजेशंस रिगार्डिंग प्राइमरी एजुकेशन, एक बार इंग्लिश में देखेंगे। Free and compulsory 8 years primary education for every child in the age group of 6 to 14 years. Primary education should be divided into two categories, junior basic for 6 to 11 years age group, class first to fifth, and senior basic for 11 to 14 years age group, class 6 to 8th. English should not be compulsory for junior basic. Junior basic education should be co-ed. As far as possible, female teachers should be appointed. Teachers taught ratio should be 1 ratio 30 in junior basic schools. Knowledge of local crafts or skills should be imparted at senior basic level. The teacher taught ratio in the senior basic schools should be 1 ratio 25. आगे पढ़ते हैं, माध्यमिक शिक्षा के संबंध में सुझाव पढ़ेंगे। यहाँ पे माध्यमिक शिक्षा के संबंध में सुझाव। माध्यमिक शिक्षा होती है जो सेकेंडरी और सीनियर सेकेंडरी होती है। यह 11 से 17 वर्ष के आयु वर्ग के बच्चों के लिए 6 वर्ष की अवधि कक्षा 6 से 11वीं तक होनी चाहिए। उस टाइम पे 12वीं को इसमें शामिल नहीं किया गया। दो प्रकार के उच्च विद्यालयों का आयोजन किया जाएगा, शैक्षणिक और तकनीकी। एक में तो ओनली एजुकेशन दी जाएगी पढ़ाने के लिए, और एक तकनीकी का मतलब है टेक्निकल एजुकेशन। जैसे पॉलिटेक्निक की शुरुआत यहीं से हुई थी, इंजीनियरिंग की शुरुआत यहीं पे शुरू हुई थी, बीटेक करना है किसी को, ओके, पॉलिटेक्निक, आईटीआई वगैरह। तो दोनों तरह के स्कूलों में कक्षा छठी से आठवीं तक 3 साल का पाठ्यक्रम एक जैसा होगा, 6 से 8 तक एक जैसा ही होगा। कुछ विषय सामान्य होने चाहिए जैसे मातृभाषा, अंग्रेजी, गणित, विज्ञान, अर्थशास्त्र, कृषि और शारीरिक शिक्षा। तकनीकी विद्यालयों में लकड़ी का काम, धातु का काम, ड्राफ्टमैनशिप, सरल इंजीनियरिंग, ड्राइंग, वाणिज्य, आशुलिपि, टाइपराइटिंग, अकाउंटेंसी आदि विषय पढ़ाए जाने चाहिए तकनीकी विद्यालयों में, टेक्निकल कॉलेजेस में। गरीब छात्रों को छात्रवृत्ति दी जानी चाहिए और लड़के और लड़कियों के लिए अलग-अलग स्कूल खोले जाने चाहिए। किस लेवल पे? सेकेंडरी और सीनियर सेकेंडरी लेवल पे। वहाँ पे लड़के और लड़कियों को अलग किया जाना चाहिए। पहले हमने बोला था कि कोएड हो, एक साथ पढ़ सकते हैं, लेकिन यहाँ पे बच्चे बड़ा हो गया तो उन्होंने बोला कि भाई लड़कों और लड़की की, लड़कियों के लिए अलग-अलग स्कूल होने चाहिए। और माध्यमिक विद्यालयों में शिक्षक शिक्षित अनुपात वन रेशो ट्वेंटी होना चाहिए, यानी यहाँ पे 20 बच्चों पे एक टीचर होना जरूरी है। तो सजेशंस रिगार्डिंग सेकेंडरी एजुकेशन आप यहाँ पे पढ़ सकते हैं, आप इसको खुद भी पढ़ सकते हैं इंग्लिश वाले। तो आगे हम चलते हैं इसमें।
ये लास्ट स्लाइड है आज की वीडियो की। उच्च शिक्षा के संबंध में क्या सुझाव दिए थे? अभी तक हम आए थे सीनियर सेकेंडरी लेवल पे, और उच्च शिक्षा में मैं आपको बताता हूँ कि बारहवीं को यहाँ पे उच्च शिक्षा में रखा रखे जाने का सुझाव दिया था। तो इंटरमीडिएट कक्षाओं को कॉलेजों से अलग किया जाना चाहिए, ग्यारहवीं कक्षा को माध्यमिक शिक्षा और बारहवीं कक्षा को स्नातक में जोड़ाना चा-, जाना चाहिए। ये नई, नई, नई चीज़ है आप सबके लिए। बारहवीं कक्षा को स्नातक से जोड़ने की बात कही गई थी। केंद्र में विश्वविद्यालय अनुदान समिति का गठन किया जाए, यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन कमेटी। गरीब और मेधावी छात्रों को छात्रवृत्ति दी जानी चाहिए, स्कॉलरशिप दी जाए जो गरीब छात्र हैं लेकिन होशियार हैं। विश्वविद्यालय स्तर पर वेतनमान में सुधार किया जाए, सैलरी बढ़ाई जाए टीचर्स की। ओके, औद्योगिक और तकनीकी शिक्षा के संबंध में सुझाव। राष्ट्रीय तकनीकी शिक्षा परिषद की स्थापना की जानी चाहिए। Semi skilled labour senior basic स्कूलों में हो, जो सेमी स्किल्ड लेबर है वो सीनियर बेसिक स्कूलों में दी जानी चाहिए। और कुशल शिल्पकार की ट्रेनिंग कहाँ दी जाए? औद्योगिक विद्यालयों में, जैसे कि आईटीआई के स्कूल थे तो उनमें दी जाए। जूनियर एग्जीक्यूटिव और फोरमैन की ट्रेनिंग कहाँ दी जाए? तकनीकी उच्च विद्यालयों में, जो इंजीनियरिंग कॉलेज है वहाँ पे दी जानी चाहिए। और मुख्य कार्यकारी अधिकारी और अनुसंधान कार्यकर्ता तकनीकी कॉलेजों या विश्वविद्यालयों में तकनीकी शिक्षा विभाग में, या तो टेक्निकल कॉलेज अलग होने चाहिए या फिर जो यूनिवर्सिटीज़ हैं उसमें जो टेक्निकल डिपार्टमेंट है वहाँ पे इसकी शिक्षा दी जानी चाहिए। वाणिज्य शिक्षा कॉमर्स एजुकेशन को दो श्रेणियों में विभाजित किया जाना चाहिए, प्रथम बैंकिंग और लेखा और दूसरा अंकेक्षण। अंकेक्षण कहते हैं ऑडिटिंग को। एक बार इंग्लिश में देखेंगे। Suggestions regarding higher education. Intermediate classes should be separated from colleges. Class 11 should be attached with the secondary education and class 12 to the graduation. University Grant Commission should, Grant Committee should be formed at the center. Scholarships should be given to poor and intelligent students. The pay scale should be reformed at university level. Suggestions regarding industrial and technical education के बारे में क्या सुझाव थे? National Council for Technical Education should be established, मतलब, अ, सेंट्रल लेवल पे नेशनल काउंसिल इस्टेब्लिश की जानी चाहिए टेक्निकल एजुकेशन के लिए। Semi skilled labour senior, senior basic school में हो। स्किल्ड क्राफ्ट्समैन कहाँ बने? इंडस्ट्रियल स्कूल में, आईटीआई में। Junior executive and foreman in technical high schools में। Chief executive and research workers in the technical colleges और the department of technical education in the university. Commerce education should be divided into two categories, first banking and accounting and second auditing. Auditing कहते हैं अंकेक्षण को। तो ठीक है फ्रेंड्स, आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही, और आज की वीडियो के साथ साथ हमने यूनिट सेकंड को भी ख़त्म कर लिया है।
और नेक्स्ट वीडियो में हम थर्ड यूनिट के साथ फिर दोबारा से मिलेंगे। ये मेरा लेक्चर सिक्स था और आप मेरे साथ लगातार बने रहिएगा। मैं सारी वीडियोस बीएड की आपको आपके सामने ला, लाना जा रहा हूँ। तो नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलते हैं। जय हिंद, जय भारत।